दोस्तों सेंचुरी टेक्सटाइल के यहाँ पे क्वार्टर फोर के रिजल्ट आ चुके हैं, तो उसे हम लोग देख लेते हैं। सारे फिगर आपको बता दें करोड़ में होंगे और ये रहा आपका क्वार्टर फोर, ये आपका क्वार्टर थ्री और ये आपका क्वार्टर फोर जो कि पिछले साल का फिगर बताएगा आपको। तो देख लेते हैं जो आपको सेल्स दिख रहा है यहाँ पे ऑपरेशन में, तो टोटल सेल यहाँ पे एक हज़ार एक सौ अट्ठासी करोड़ के आसपास बन रहा है। पिछले क्वार्टर में था एक हज़ार पचास करोड़ के आसपास, तो एक सौ तीस करोड़ के यहाँ पे जंप आपको देखने को मिल जाएगी। पिछले साल से 820 करोड़ से तो बहुत अच्छा यहाँ पे जंप आपको देखने को मिल जाएगा। तो पिछले साल तो थोड़ा अनयूजुअल रहा था, लेकिन इस बार देख सकते हैं काफ़ी अच्छा खासा इसमें जंप आपको देखने को मिल जाएगा। एक्सपेंसेस में देखिए एक जो कंसर्न था कि मटेरियल कॉस्ट बढ़ते हुए नजर आएंगे, लेकिन उतने रेशियो में आप देख सकते हैं बढ़े नहीं। 608 से यहाँ पे 675 ही हुआ है। हालांकि पिछले साल से तो काफ़ी बढ़ा है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर कुछ खास इसमें बढ़ोतरी देखने को नहीं मिली, जो कि अच्छी बात है। टोटल एक्सपेंसेस की बात कर लें तो यहाँ पे ग्यारह हज़ार ग्यारह सौ सत्तावन करोड़ के आसपास खर्चे हुए हैं। तो ऑपरेटिंग बेसिस पे जो इनका प्रॉफिट बन रहा है वो अराउंड यहाँ पे देख सकते हैं इकसठ करोड़ पचास लाख के आसपास बन रहा है, जो कि पिछले क्वार्टर में आप देख सकते हैं चौंतीस करोड़ मान सकते हैं और पिछले साल मात्र सात करोड़ का फिगर था। तो ओवरऑल एक अच्छा रिजल्ट यहाँ पे पेश किया है इन्होंने। नेट प्रॉफिट की बात कर लेते हैं तो नेट प्रॉफिट यहाँ पे चौरासी करोड़ के आसपास बन रहा है, जो कि पिछले क्वार्टर में मात्र बारह करोड़ था। पिछले साल तो दस करोड़ का यहाँ पे नुकसान आपको दिख जाएगा। तो नेट प्रॉफिट आपको ज़्यादा इसलिए दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रेडिट जो है, जो टैक्सेस हैं यहाँ पे आपको क्रेडिट होते हुए दिख जाएंगे। डिफर्ड टैक्स देख सकते हैं पहले पीरियड का यहाँ पे तैंतीस करोड़ के आसपास यहाँ पे आपको ऐड होते हुए दिखेगा। साथ में मैट क्रेडिट यहाँ पे भी सत्रह करोड़, तो इन दोनों को जोड़ देंगे तो पचास करोड़ तो यहाँ पे टैक्स में क्रेडिट हुआ है, जबकि सत्रह करोड़ यहाँ पे करेंट टैक्स इन्होंने पे किया है। तो यही बेसिक बताना था कि आपको रिजल्ट जो है अच्छे हैं, मार्जिन वाइज भी अच्छे हैं, आपको दिख सकते हैं रिजल्ट। अगर सेगमेंट वाइज बात कर लें तो सेगमेंट वाइज देख सकते हैं कि जो चीज़ें इनका जो फेवरेट बिजनेस था, बड़ा बिजनेस था पल्प एंड पेपर का, उसमें लगातार यहाँ पे सुधार देखने को मिल रहा है। ये 824 करोड़ के आसपास आपको फिगर दिख जाएगा। टेक्सटाइल्स में 320 करोड़ का, इसमें उतनी रफ्तार से ग्रोथ हो नहीं रही जितना पल्प एंड पेपर में दिख रहा है। तो पल्प एंड पेपर सेगमेंट देख सकते हैं। अगर प्रॉफिट वाइज देखें तो उसमें कुछ अभी भी रेवेन्यू वाइज भी और प्रॉफिट वाइज भी इसमें एक खास तौर पे अच्छा जंप देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल एक बहुत शानदार रिजल्ट है। ईपीएस भी हम लोग देख लेते हैं तो ईपीएस यहाँ पे सेवन पॉइंट सेवन वन आ रहा है, जो कि एक अच्छा ईपीएस मान सकते हैं आप। और यहाँ पे पिछले क्वार्टर में मात्र एक के आसपास ईपीएस था और पिछले साल तो नेगेटिव में था। तो ओवरऑल बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट पेश किए हैं यहाँ पे Century Textiles ने।